हेलो एवरीवन, chataka rasoi में आज हम बनाएंगे गाजर का हलवा, जिसके लिए हमें ना ही गाजर को घिसना पड़ेगा और ना ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। बहुत ही आसान तरीके से आज हम बनाएंगे एकदम halwai jaisa gajar ka halwa। तो इसके लिए पहले आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। गाजर का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले आप लाल लाल गाजर ले लीजिए। इस वक्त सर्दियों का मौसम है तो बहुत अच्छी गाजर आई हुई है मार्केट में, और आप ना लाल लाल गाजर ले लीजिए और उन्हें अच्छी तरह से पहले आप धो लीजिए, क्योंकि गाजर में ज़रा भी मिट्टी होगी तो हलवा ख़राब हो जाएगा। सारी गाजरों को आपको अच्छी तरह से छील लेना है। ये जो छिलका है पूरी तरह से आपको इसे हटा देना है। साइड में अगर ज़रा भी ये धागा या रेशा टाइप जो होता है वो भी हो तो आप उसे हटा दीजिएगा चाकू से। और ये गाजर का जो ऊपर वाला और नीचे वाला ये पार्ट है ये भी हम अलग कर देंगे। ये देखिए सारी गाजर हमने छील ली है और अब ये ऊपर और नीचे वाला पार्ट हम हटा देंगे सारी गाजरों से। और एक्स्ट्रा मैंने आपको बताया ये जो रेशे होते हैं ये भी आप हटा दीजिएगा चाकू से काट कर। बहुत ही आसान तरीका आज मैं आपको बताऊंगी, बहुत ही फटाफट हलवा आप बना पाएंगे बहुत आसान तरीके से। तो इसके लिए अब हमें क्या करना है, गाजरों को छोटे-छोटे पीसेस में काट लेना है। हमें घिसना नहीं है गाजर को, मोटे-मोटे पीसेस में हम काट लेंगे। रफली काटना है आपको, जैसे भी आप चाहें वैसे काट लीजिए। और गाजर में अगर बीच में ज़रा सा सा भी येलो वाला पार्ट हो तो उसे आप अलग कर दीजिएगा। वैसे सर्दियों के गाजर में ये नहीं होता है, पर अगर हो गाजर में तो आप उसे हटा दीजिएगा। ये देखिए बस इस तरह से मोटे-मोटे पीसेस में गाजर को काट लीजिए। गाजर हमारी तैयार है और अब हम लेंगे कुकर और सारा प्रोसेस आप बिना स्किप किए देखिएगा, तभी आप हलवा परफेक्ट बना पाएंगे। अब हमने गैस पर रख दिया है कुकर और इसमें डाला है एक बड़ा चम्मच देसी घी। हलवा देसी घी में बहुत टेस्टी बनता है, तो एक बड़ा चम्मच देसी घी डालने के बाद इसे मेल्ट होने देंगे, अच्छे से गर्म होने देंगे। जब ये घी गर्म हो जाए तब आप इसमें गाजर को ऐड कर दीजिए। और सारी गाजर कुकर में डालने के बाद आप उसे हल्का सा चला लीजिए, जिससे कि ये जो घी है ना गरम-गरम, इसमें गाजर अच्छे से हल्की सी फ्राई हो जाए, तो गाजर में घी का फ्लेवर आ जाएगा। ये देखिए गाजर अच्छे से घी के साथ पूरी गाजर कोट हो चुकी है। कुछ ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ी देर आप इसे चलाइएगा बस, आपको गलाना नहीं है गाजर को। और अब हम इसमें डाल देंगे दूध। तो यहाँ मैंने एक छोटा ग्लास दूध लिया है और आधा कटोरी मैंने इसमें घर की मलाई, जो दूध की मलाई होती है, वो इसमें डाल दी है। और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करके और अब कुकर को हम बंद कर देंगे और दो से तीन सीटी आपको लेनी है कुकर में, बहुत ज़्यादा सीटी नहीं लेनी है। और ये देखिए, थोड़ी देर बाद जब हम इसे खोलेंगे ना तो गाजर गल चुकी है। अब आप एक मैशर की हेल्प से या किसी भी स्पून की हेल्प से आप गाजर को मैश कर लीजिए। ये देखिए, मैंने मैशर से गाजर को मैश किया है। बहुत ज़्यादा मैश मत करिएगा, थोड़े-थोड़े पीसेस आप रहने दीजिएगा गाजर में। ये देखिए, इस तरह से आपको सारी गाजर को मैश करना है। ये गैस का फ्लेम अभी ऑफ है क्योंकि इसमें जो एक्स्ट्रा दूध है ना, उसे भी हमें गाजर को एब्जॉर्ब करने देना है। ये देखिए, आप इसे तब तक चलाते रहिए जब तक कि गाजर अच्छे से ड्राई ना हो जाए और ये जो एक्स्ट्रा दूध है वो गाजर सोख ना कर ले। ये देखिए, धीरे धीरे ना ये गाजर एकदम से ड्राई हो जाएगी। ये देखिए, थोड़ी देर बाद गाजर अच्छे से ड्राई हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इस गाजर में अब हम थोड़ा सा और चलाने के बाद चीनी ऐड करेंगे। ये देखिए, बिल्कुल ड्राई फॉर्म में आ गई है गाजर और अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो आपको चीनी हलवे के हिसाब से डालनी है। आप अगर ज़्यादा हलवा बना रहे हैं तो चीनी आपको थोड़ी ज़्यादा डालनी होगी। मैंने यहाँ आधा कप जो मेजरिंग कप होता है उसमें पूरा भरकर नहीं लिया है, थोड़ा कम लिया है। और इसमें चीनी डालकर अब हम इसे अच्छे से चलाएंगे क्योंकि चीनी भी अभी मेल्ट होगी, तो इसको आप चलाते रहिए लगातार और धीरे-धीरे ये एकदम से गाढ़ा हो जाएगा। बहुत से लोग कहते हैं कि कुकर में हलवा अच्छा नहीं बनता है, पर आज आप मेरा वाला ट्रिक ट्राई ज़रूर करके देखिएगा क्योंकि जिस तरह मैं बनाऊंगी हलवा, वो हलवा बिल्कुल परफेक्ट हलवाई स्टाइल बनेगा और स्वाद में भी बिल्कुल बाज़ार जैसे हलवे जैसा होगा। तो ये देखिए, ये मैंने अब ली है कढ़ाई, इसमें मैंने अभी मावा निकाला है, तो उसी कढ़ाई में मैं इसे बना रही हूँ। और कढ़ाई में फिर से एक बड़ा चम्मच देसी घी डाल दिया है मैंने। अब आधा प्रोसेस हमने कुकर में कर लिया, अब आगे का प्रोसेस हम कढ़ाई में करेंगे। तो ये देखिए, घी गरम करके अब ये जो हमारा गाजर है ये सारी, वो हम कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर देंगे घी में और इसे घी के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं कि गाजर में कुकर में बॉईल करने से पनीलापन रह जाता है, तो वो सब इस तरह से जब आप गाजर को घी के साथ फ्राई करेंगे तो वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और गाजर में बिल्कुल एकदम बढ़िया वाला टेस्ट आ जाएगा हलवे में। ये देखिए, आप इस तरह से ना गाजर को चलाते रहिए और घी के साथ तब तक फ्राई करना है आपको गाजर को हल्का सा कि जब तक गाजर से घी रिलीज़ ना होने लगे तब तक आपको इसे चलाते रहना है। बहुत ही आसान सी ट्रिक है, आप फटाफट से गाजर का हलवा बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।
ये देखिए, अब ना गाजर हमारी बिल्कुल तैयार है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ मैंने तो घर का मावा यूज़ किया है, आप चाहें तो मार्केट से भी मावा ला सकते हैं। और ये देखिए, अब हम इसमें मावा डालकर इसको पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मावा डालते ही आप देख सकते हैं गाजर में कितना अच्छा सा हलवे में टेक्सचर आ चुका है। और अभी आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। सारा मावा अभी नहीं डाला है, थोड़ा-थोड़ा करके मावा डालेंगे हम, क्योंकि आपने देखा होगा मार्केट वाले हलवे में थोड़े मावा के मोटे-मोटे पीसेस होते हैं, तो उसी तरह का टेक्सचर हम भी इसे देंगे अभी। ये देखिए, मावा हम डाल चुके हैं। अब थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। यहाँ मैंने डाला है काजू, बादाम और किशमिश, और इनको डालकर एक बार फिर से मिक्स कर लीजिए और हलवा हमारा बिल्कुल तैयार है। देखा आपने कितना आसान तरीका है हलवा बनाने का। आप ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अब थोड़ी सी हम हलवे की गार्निशिंग भी कर लेते हैं। ये देखिए, हलवे को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उस पर थोड़ा सा हम मावा और डालेंगे। ऊपर से थोड़ा सा मावा और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और डाल दिए हैं हमने। तो बढ़िया सा हमारा एकदम हलवाई स्टाइल हलवा बनकर तैयार है। जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स।